हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में। शरद पूर्णिमा में खीर बनाने का विधान है। खीर बनाने के लिए यहाँ मैंने दो लीटर दूध लिया है और दूध को हम तब तक इसको पकाएंगे जब तक कि दूध आधी ना रह जाए। देखिए, यहाँ मैंने लगभग एक घंटे तक दूध को लो फ्लेम में पकाया है और दूध आधी हो गई है। जब तक दूध उबल रही है, यहाँ मैंने डेढ़ सौ ग्राम चावल लिया है। यहाँ मैंने बासमती चावल का प्रयोग किया है। और देखिए, हमारी दूध लगभग उबल गई है, एक घंटा से ऊपर हो गया है। पहले हमारी दूध जो थी इस तरह यहाँ इस लेवल पर थी, आप देखिए ये यहाँ तक नीचे तक उतर गई है। अब हम चावल को मैंने अच्छे तरह से धो लिया है। अब चावल को हम इसमें डाल देंगे। चावल डालने के बाद फिर से हमें एक घंटे तक इसको पकाना है और लगातार हमें चलाते जाना है, नहीं तो ये नीचे से लग जाएंगे। चावल आप बासमती का ही प्रयोग करें या फिर कोई भी अरवा चावल आप कर सकते हैं। एक घंटा हो गया है। अब हम डेढ़ सौ ग्राम चीनी लेंगे। डेढ़ सौ ग्राम मैंने चावल लिया था और उतना ही हम चीनी लेंगे। चीनी डालने के बाद फिर से हमें 45 मिनट तक लो फ्लेम में फिर से हमें इसको कुक करना है। देखिए, लगभग 45 मिनट हो गए हैं। जब हम लैडल से इसको चलाएंगे तो इसके ऊपर दूध नहीं आना चाहिए, चावल ही आने चाहिए। देखिए, जब हम इसको उठाएंगे तो चावल नज़र आने चाहिए। चावल लगभग पक गए हैं। इस तरह से हम फिर भी लगातार इसको हम चलाते जाएंगे लो फ्लेम में। और हमें समझना चाहिए कि हमारी खीर लगभग तैयार हो चुकी है जब तक कि इसमें बुलबुले ना आने लगे। देखिए, हम चलाते हुए देखेंगे कि इसमें थोड़े-थोड़े बुलबुले आ रहे हैं, मतलब कि हमारी खीर तैयार हो चुकी है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा करेंगे। देखिए, ठंडे होने के बाद हमारी खीर लगभग इस तरह से दिखेगी। हमारी खीर तैयार है। दोस्तों, मेरी ये रेसिपी अगर पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए।